हेलो, नमस्ते, आप सब का फिर से स्वागत है मेरी कुकिंग चानल, ट्रेल अप स्पाइसिज में आज हम बनाएंगे इंस्टेंट हरी मिर्च का अचार, ये बनाने में बहुत आसान है, चटपटा है और हम शौर ये आप सब को बहुत पसंद आने वाला है तो आई देखते हैं किस तरह से बनाना है, इंस्टेंट हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन को गर्म कर लेंगे, इसमें आट करेंगे एक बड़ा चमच मेथी दाना, एक बड़ा चमच राई, एक बड़ा चमच सौफ, एक बड़ा चमच जीरा, और इन सभी साबुत मसालों को हमें ड्राय रोस्ट कर लेना है हमें गैस की फ्लेम को यहां बिल्कुल कम ही रखना है और इन्हें लगाता चलाते रहना है इन सभी साबुत मसालों को हमें खुश्बू आने तक भूनना है बहुत जादा हमें इसे color change नहीं करना है ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं अब हम इसे दूसरे बरतर में shift कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे हमारे मसाले अच्छे से ठंडे हो चुके हैं अब हम इने दरदरा पीस लेंगे मसालों को दरदरा पीसने के लिए मैंने या मिक्सी का छोटा जार ले लिया है इसमें हम हमारे साबुत मसाले आट कर लेंगे अब हम मिक्सी का ढकन बंद करके इने दरदरा पीस लेंगे ये देखिए कुछ इस तरह से हमें इने दरदरा पीसना है बहुत जादा इनका fine powder न बनाए मिर्ची का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ग्लास बोल ले लिया है इसमें मैं डाल रही हूँ 200 ग्राम हरी मेर्च जिसे मैंने अच्छे से धोग कर सुखा के बड़े-बड़े टुकडों में काट लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर आदी छोटी चम्मच हींग पिसावा मसाला जिसे अभी हमने ड्राय रोस्ट करके दरदरा पीस लिया है इसे भी सारा अड़ कर लेंगे अब मैं हाँ डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच नमक नमक आप अपने हिसाब से एड़्जस्ट कर सकते हैं साथी में डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच तेल यहां मैंने सरसो का तेल काम में लिया है आप चाहें तो कोई भी तेल काम में ले सकते हैं पर सरसो के तेल का एक बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अब हम आड़ कर लेंगे दो बड़े चम्मच विनेगर यहां पर मैंने विनेगर इसलिए आड़ किया है क्योंकि हमारा अचार इंस्टेंट है इसमें खटापन नहीं है यह विनेगर उसमें खटापन देगा और इसे प्रिजव भी करके रखेगा इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे लीजे हमारी हरिमिट्च का इंस्टेंट अचार बिल्कुल तयार है इसे आप तुरंट खा सकते हैं लेकिन इसका स्वाद एक से दो दिन बाद अगर खाया जाए तो बहुत अच्छा आता है इस अचार को आप फ्रिज में 15-20 दिन तक स्टोर कर सकते हैं आपको इंस्टेंट हरिमिट्च के अचार की रेसिपी कैसी लगी हमें जरूर बताएं और अकर आप इसी तरह की और भी नहीं रेसिपी चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूलें